नमस्कार दोस्तों जो जम्मू कश्मीर के एरफोर्स बेस के पास में जो हैलीपेट के पास में ड्रोन अटैक हुआता है इंटल की कवर आई है कि पाकिस्तान के टेरर ग्रूप जो लशकरे तोईवार जैसे मोहमद हैं इस जम्मू एरफोर्ट ब्लास्ट के पीछे हो सकते हैं देखें न्यूज 18 की रिपोर्ट में आपको बता रहा हूं जो बिल्कुल अभी 25 मिनट पहले की है इसके साथ-साथ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूं कि इस इंटल के अनुसार ये जो ड्रोन्स का यूज है पाकिस्तान के द्वारा वो बताया गया है कि में 2020 जब रमजान था लास्ट इयर उसके दौरान लशकर तोईबा और पाकिस्तान में जो संगटन है उन्होंने ये ड्रोन के थ्वारा अटैक और IED या ग्रेने ट्रांसफर करने की बात सोची दी किसके लिए हिजबुल मुजाहिद्दीन जो काडर्स हैं जमू और कश्मीर के उनके लिए इसके साथ-साथ मैं आपको बता दूँ ये देखिए ये जो मीटिंग थी कि जो ड्रोन था वो लगभग 5 kg IED करी कर सकता था और डिस्टैन्स फ्री किलोमीटर फ्रम दा कंट्रोलर तक जा सकता थो तो आभी समझ जहांपर ब्लास्ट हुआ है उससे तीन किलोमीटर पहले तक ये एक डिस्टैंस कवर कर सकता है कि कंट्रोलर को तीन किलोमीटर पुट अभी इसी वक्त आया है इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज सुबह जम्मू कश्मीर के जो एरफोर्स बेस है उस पर एक अटेक हुआ था सिद्धान सर ने इस पर वीडियो भी बनाया था और इंडिया टूडे के अनुसार ये पहला ड्रोन अटेक था ल और ये इंफॉर्मिशन है जो एरफोर्स ने अपने हैंडल पर दी थी कि टू इंप्रोवाइज एक्स्प्लोसिव डिवाइसे जिने की आईडी भी का जाता है उनको अटेक किया गया था डिफेंस एस्टिबलेश्मेंट में जो देश में है उस पर ये एक पहला अटेक मान जा सकता और यह बहुत ही एक बड़ी चुनाती है जो हमें भारत को बहुत ही टिपिकल तरीके से देखनी होगी क्योंकि आज ही मैंने एक वीडियो बनाया इंटीग्रेटेड या यूनिफाइड मिलिटरी कमांड का और इसके साथ-साथ जो शंगाई कॉर्परेशन मीट में उसमें हमारे नेशनल सेक्योरिटी अडवाइजर थे अजी डोबाल जी उन्होंने भी इस ड्रोन और जो हाई टेक्नलोजी है मैंने इस पर भी वीडियो बनाया था उसके लिए उन्होंने कहा था कि हमें इन चीजों नई टेक्नलोजी का ध्यान रखते हुए अब है कैसे यह माना जा सकता है कि हमारी जो सिक्यूरिटी फोर्सेज है फिर जो आतंकवादी गतिविदिया है वो अब हमारे अंदर तक आना चाती है जितना ही हम जम्मू और कश्मीर को भारत के साथ जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं उतना ही आतंकवादी और खास तरह पर पा एक साथ, शाथ मैं आपको बतातु हम जो ड्रों यूज किया था उशिये किस तरीके का ड्रों था और इस से पहले क्या इन ड्रोंस के माधयम से पाकिस्टान ने गतिविदी किये तो इसमें मैं आपको बतातू हम क्य阿ň में बतके माधयम से काई सारी चीजह है जो पहले भी पाकिस्तान ट्रांसफर करता है जैसर येoringa 69 ये पिस्टेल्स है ये सैटलाइड फॉन ये पैसे थक वो ट्रांसफर चुके ये हैσι अलग-अलग तरीके से ले टख ट्रांसफर की जाते- जिससे वो मोहावा पंजाब में केवल जम्मू कश्मीर नी पंजाब जो बॉर्डर पूरा इलागा है वहाँ पर ये ड्रोन्स के मादधम से इस तरीकी गतिविदी कर रहे हैं बीयसे वहीं जून 2020 को जून 2020 को 2020 में बीयसे ने शुटडाउन किये एक स्पाई اगतिवों को अलग अलग टाइपस के डोन एक हेकसाकॉप्टर डोन ड्रोन्स जो थे उन्होंने पिछली रात को जो ड्रोन के माध्यम से बंदू के देकि एक फोटी सेवन तक ट्रांसफर करते हैं इन सबको पकड़ाता है इसके साथ साथ नहीं आपको बता दूँ कि आट ड्रोन्स थे वो भी डिल्ला कई तरीकी की ड्रोन्स के माध्यम से ये इ इंडिया का मैपे जहां पर ये ट्रांसफर हो रहा ही देकि बिल्कुल काफी हद तक ये लगबग यहां पर इसे बॉर्डर जाता है जी पाक उक्यूपाइट कश्मीर है वो ये एक एरिया कहलाता है और इंडिया का जो लाइन आफ कंट्रोल है वो यहां से गुजरता है तो ये लगबग इस जगे आसपास से जहां पर अटेक हुआ है तो ये जो अटेक हुआ है इसने बहुत बड़ा चैलेंज इंडियन जो इस मिलिटरी फोर्सेस हैं और सेक्यूरिटी उसके पास लिखा है क्योंकि हमने आज तक ड्रोन के साथ वार्फेर नहीं किया है लेकिन हमारी इसराइल बहुत जादा वैतर मदद कर सकता है क्योंकि उस वो रोजमरा के रूप में इन ड्रोन के हमलों को रोकता है और आइरन डॉम का एक कॉंसेप्ट है या फिर अगर हम डी आइडियों की मदद से इस तरीके के ड्रोन को कंट्रोल करने के कोई एक्विमेंट या हमें छोटे छोटे जो डिफेंस सिस्टम है जैसे कि इसराइल ने आइरन डॉम जैसा कॉंसर्ट बना रखा है वैसे हमें या तो खरीद लेना चाहिए या अपनी ज़रूत के हिसाब से हमें इस रो डियाडियों और जो डिफेंस रिसर्ट जैसी अलग शेत्र हैं उनके थू इसको डवलप करने की कोशिश करनी चाहिए या फिर प्रोक्यूर करने लेना चाहिए क्योंकि अब वारफेर जो होगा वो इसी तरीकी का हाई टेक्नलोजी की चीजों के माध्यम से होगा और हमें इसको बहुत तेजी से सुरक्षित रखना होगा और इंटीग्रेट या है हिंद जय भारत